Hi friends, welcome to our channel तो अभी थोड़े दिन पहले ही मैंने आप सब के साथ Pure Curl का review share किया है help से आप अपनी surface को clean कर सकते हैं तो मैंने आप सब के साथ share किया था कि किस तरह से इस product ने मेरे gas cook top को clean करने में मेरी help करी है तो अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसका link आपको definitely description box में मिल जाएगा और eye button पे भी mention कर दूँगी तो जब भाई gas cook top clean कर लिया है तो अब बारी है kitchen slab को clean करने की kitchen slab को भी हम इसी product से clean करने जा रहे हैं आज तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैं इसकी help से kitchen पे लगे हुए इस chains जो हैं उनको clean करोंगी इस chains आपको मैं दिखा पा रही हूँ वीडियो में कि इस chains कितने जादा kitchen slab पे लगे हुए तो हमारी Indian cooking में oil use ना हो और उनके chains हमारी kitchen slab पे ना लगे ऐसा तो हो ही नहीं सकता है तो मैं आपको अपनी kitchen slab दिखा रही हूँ जिस पे oils जो है इस chains जो है वो लगे हुए है उसको इस product से remove करने की कोशिश करते हैं तो आप वीडियो में देख पा रहे हूँगे कि product आपको spray type की connector के साथ मिलता है जिसकी वज़े से product का application काफी ज़्यादा easy हो जाता है यह chains hard है इसलिए मैं इसको लोहे वाले जूने से रफ कर रही हूँ अगर आपके chains light हो तो आप केवल product को spray कर सकते हैं और उसको wet cloth से clean कर सकते हैं लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरी जो kitchen slab है उसके chains hard है उनको remove करने के लिए केवल अगर मैं उसको wet cloth से ही clean करूंगी तो chains completely remove नहीं हो पाएंगे इसलिए अब मैं उसको लोहे वाले जूने से properly rub करती जा रही हूँ जो कि आप वीडियो में देख रहे होंगे तो अब बारी थी kitchen wall tiles को clean करने की अब जानते ही हैं कि जब kitchen में तड़का वगरा लगता है तो उसके चीटे kitchen की wall tiles में लग ही जाते हैं उन stains पे भी मैंने इस product को properly spray कर लिया था और मैंने थोड़ी देर इसको ऐसे ही छोड़ दिया था छोड़ देने के बाद अब मैं rubbing करूंगी जो कि आप वीडियो में देख रहे होंगे तो अब मैं आपको वीडियो में दिखा पानी हूँ कि मैंने properly surface को rub कर लिया है तो अब बारी थी इन सब को wet cloth की help से साफ करने की जो कि मैं आपको वीडियो में करके दिखा रही हूँ तो मेरी चैनल पे बहुत सारे cleaning products के review अपलोड है अगर आपने उन products को नहीं देखा है तो definitely आपको उनका link description box में मिल जाएगा और मैं eye button पे भी mention कर दूँगी आप उन वीडियो को check out करके जान सकते हैं कि कौन सा product आपके affected area को clean करने में आपकी help कर सकता है और कौन सा product कितना जादा work करता है कैसा work करता है कितने दिन में आपको result मिल पाएगा क्योंकि आपके बहुत सारे comment आते रहते हैं कि जो product मैं आपको बता रही हूँ उसको आपने use करा था लेकिन आपको result नहीं मिल पाया है मैं आपको बता दू कि हो सकता है कि जो आपकी surface है उस पे hard staining हो रखी हो और product जो है वो पहले application में आपको result ना दे पा रहा हो तो बस आपको उस product को 2-3 बातों use करना ही पड़ेगा लेकिन अगर आप मेरे regular viewer हैं तो आप जानते हैं कि किसी भी product का first time application कर रहे हैं हम use करने वाले हैं वो मेरी surface को clean करने वाला है या damage करने वाला है इसलिए जब भी आप new product application करेंगे तो उससे पहले spot check कर लेंगे उसके बाद ही आप उसका proper application करिएगा तभी आपको अच्छे result मिलेंगे और आपको ध्यान भी रखना है कि rubbing भी proper करेंगे तब result और भी ज़्यादा अच्छे और visible दिखाई देंगे और हो सकता है कि आप अगर first application कर रहे हैं product का तो आपको इतने अच्छे result ना मिल पाएं तो आपको उसके लिए product को 2-3 बाइप्लाई भी करना है उसकी rubbing भी करनी है और अब मैं आपको दिखा रही हूँ वीडियो में कि मेरा जो kitchen slab है और kitchen wall tiles है वो properly इस product की help से clean हो चुकी है तो मैंने आप सब के साथ इस product से rated maximum information शेयर करी है लेकिन उसके अलावा भी अगर आपकी कोई और query है तो आप मुसे definitely comment section ने पूछ सकते हैं तो इस product का link आपको description box में मिल जाएगा और अगर आपको video थोड़ी भी useful लग रही है नए है इस channel पे नहीं किया channel को subscribe तो channel को subscribe करना मत भूलेगा वीडियो को like करना मत भूलेगा bell notification को on कर लीजेगा all page set कर लीजेगा ताकि मेरी upcoming video की notification आपको मिलती रहे और हम मिलते हैं अपनी next video में तब तक कुष्राइए सोस्तराइए